हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे chana dal और पालक, जो कि खाने में बहुत tasty लगती है और इसको बनाना भी बहुत आसान है, बहुत पौष्टिक होती है ये, तो हमें इसको खाना भी चाहिए। यहाँ पे देखिए मैंने एक कप ले लिया है chanadal. इसको हम लोग एक घंटे के लिए भिगोएंगे। अगर हम इसको भिगोएंगे तो ये जल्दी कुक हो जाएंगी, क्योंकि ये पकने में थोड़ा टाइम लेती है। यहाँ पे मैंने प्रेशर कुकर में दाल को डाल दिया है। एक कप दाल थी तो मैंने फिर दो कप पानी डाला है इसमें, और नमक डालेंगे आधा छोटी चम्मच, और हल्दी पाउडर डालेंगे आधा छोटी चम्मच, और Oil हम लोग डालेंगे ताकि कुकर में से पानी बाहर ना आए। पाँच से छः सीटी में हमारी दाल अच्छे से कुक हो जाएंगी। और दाल को हमें थोड़ा खड़ा खड़ा ही रखना है, एकदम पूरा मैश नहीं पकाना है दाल को। अभी देखिए मैंने दो चम्मच Oil और एक चम्मच Ghee लिया है। यहाँ पे ज़ीरा डाल दिया है और हरी मिर्च डाल दी है। अभी यहाँ पे मैंने अदरक को खीस लिया था, अदरक भी हम इसमें डाल देंगे और लहसुन को भी हम इसमें डाल देंगे। बारीक कटा हुआ लहसुन मैंने यहाँ पे लिया है। इसको अच्छे से दो तीन मिनट तक हम लोग फ्राई करेंगे और जैसे ही दो तीन मिनट के बाद ये अच्छे से फ्राई हो जाएगा तो यहाँ पे मैंने एक बारीक कटा हुआ प्याज ले लिया है। इसको भी हम अच्छे से थोड़ा सा इसका कलर चेंज होने तक फ्राई करेंगे। अभी देखिए यहाँ पे प्याज का भी कलर चेंज हो गया है, तो हम टमाटर इसमें डालेंगे और टमाटरों को हम अच्छे से गलाएंगे। अभी टमाटर हमारे गल चुके हैं यहाँ पे, तो मैंने Redchillipowder लिया है एक चम्मच, थोड़ा धनिया पाउडर लिया है और Garam Masala ले लिया है एक चम्मच। तो यहाँ पे Garam Masala डालना भी ज़रूरी है क्योंकि इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। अभी बारीक कटा हुआ पालक मैंने यहाँ पे डाल दिया है। अभी हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और पालक को ढक करके दो से तीन मिनट तक पकाएंगे। तीन से चार मिनट में ही हमारी पालक पक जाएंगी। और दाल भी देखिए, दाल की कंसिस्टेंसी इसी तरह से हमें कुक करनी है। दाल को खड़ा खड़ा ही रखना है, दाल को एकदम मैश नहीं करना है। अभी दाल को भी मैंने इसमें डाल दिया है और अच्छे से हम इसको मिक्स करेंगे। अभी देखिए चार से पाँच मिनट तक हम दाल को पकाएंगे और चार से पाँच मिनट में हमारी दाल बनके तैयार हो गई है। अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। Bye bye.